कर्नाटक एक ऐसा राज्य है जहां पर पिछले 38 सालों के लगातार सरकारें हर पांच साल में बदल रही हैं। अब इस बार उस ट्रेंड को बीजेपी चुनौती देना चाहती है, लेकिन उस ट्रेंड को चुनौती तब मिलेगी जब बीजेपी अपनी सियासी चुनौतियों से पार पाएगी। तो दूसरी तरफ कांग्रेस के पास इस ट्रेंड के रूप में सत्ता वापसी का एक सुनहरा अवसर है।
कर्नाटक चुनाव में हर पांच साल में सत्ता परिवर्तन देखने को मिल जाता है। पिछले अड़तीस सालों से राज्य की राजनीति में यह ट्रेंड सेट हो चुका है। सरकार किसी की भी हो, सत्ता में कोई भी हो, पांच साल के बाद जनता परिवर्तन करवा ही देती है। अब कहने को कर्नाटक दक्षिण का राज्य है, यहाँ की राजनीति उत्तर भारत या कह लीजिए हिंदी पट्टी वाले राज्यों से बिल्कुल अलग है। लेकिन क्योंकि अकेले एक ही राज्य में चुनाव हो रहे हैं, ऐसे में सभी की नजर इस पर रहने वाली है। कर्नाटक में इस समय बीजेपी की सरकार है। बसवराज बोम्मई मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे हुए हैं। पार्टी ने येदियुरप्पा को हटा के उन्हें राज्य की कमान सौंपी है। सरकार चलते हुए ज्यादा समय नहीं हुआ है, लेकिन दाव पर सब कुछ लगा है। उन्हीं का चेहरा आगे कर पार्टी अड़तीस साल पुराने ट्रेंड को बदलना चाहती है। दूसरी ओर कांग्रेस खड़ी है, जिसे ज्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ अंदरूनी गुटबाजी पर काबू पाना है और पुराने ट्रेंड पर थोड़ा निर्भर रहना है। ऐसा कर वो अपने सियासी वनवास को खत्म कर सकती है। लेकिन वर्तमान में चुनौती बीजेपी के लिए ज्यादा बड़ी है, क्योंकि एक ओर से उसके पीछे अड़तीस साल पुराना सत्ता परिवर्तन वाला ट्रेंड साये की तरह चल रहा है, तो दूसरी ओर एंटी इनकम्बेंसी भी चुनौती बढ़ा रही है। इस बार कर्नाटक में बीजेपी के लिए सब कुछ सही रहे, इसीलिए पार्टी हाईकमान अपने दो सबसे बड़े चेहरों पर पूरा फोकस दे रही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह। अभी तक पीएम नरेंद्र मोदी दो महीने के अंदर में सात बार राज्य का दौरा कर चुके हैं। इन दो महीनों में उन्होंने बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेस वे, धारवाड़ में आईआईटी कैंपस, शिवमोगा में ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का उद्घाटन किया है। नारा दिया गया है कि डबल इंजन सरकार के फायदे चाहिए तो फिर बीजेपी की सरकार आनी चाहिए। इस समय पार्टी को अपनी तीन योजनाओं पर पूरा भरोसा है। उन्हीं के दम पर वो हर तबके का दिल जीतना चाहते हैं। इसमें प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना, आयुष्मान भारत और जन आवास योजना शामिल है। पार्टी का दावा है कि इन योजनाओं के जरिए कर्नाटक के चार करोड़ से ज्यादा लोगों को सीधा लाभ पहुंचाया गया है। Bureau report, GSTV.